नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों को फिर से एक बार हमारे YouTube channel पर स्वागत है। और आज हम बात करने वाले हैं pan card correction के बारे में। जैसे कि आप ऑनलाइन आवेदन जैसे ही भरते हैं और भरने के बाद आपको पता चलता है कि क्या हमने यहाँ पे कोई मिस्टेक कर दी है या कोई गलतियाँ हो चुकी है, तो आप उस गलती को कैसे सुधार सकते हैं। एक चीज़ याद रखें कि अगर आप pan card को अप्लाई कर रहे हैं, आवेदन कर चुके हैं और आप डॉक्यूमेंट को अपलोड नहीं किए हैं तो आप उस चीज़ को करेक्शन कर पाएंगे। अगर आपने डॉक्यूमेंट को अपलोड कर दिया है तो उसके बाद आप करेक्शन नहीं कर पाएंगे। करेक्शन करने के लिए कुछ उसका अलग अलग प्रोसेस है। अगर आपने डॉक्यूमेंट को अपलोड नहीं किया है तो उसके लिए एक अच्छा प्रोसेस है, आप आसानी से उस एप्लीकेशन को एडिट कर पाएंगे। जैसे कि आप आधार नंबर के अलावे हर एक चीज़ को एडिट कर पाएंगे। Date of birth, name, mobile number, email ID, father's name, जो भी है आपका, जो भी डिटेल है, एड्रेस या आप जो भी बदलना चाहते हैं उन सारी चीज़ों को आप बदल पाएंगे। तो चलिए हम बताते हैं, एक हमारा जो भी pan card हमने अप्लाई किया था उसमें एक ईमेल आईडी, जो कि हमारा ईमेल आईडी में कुछ वर्ड मिस्टेक हो गए थे, तो उसे हम यहाँ पे करेक्शन करने वाले हैं और हम आपको सिखाएंगे कि आप किस तरह से आसानी से करेक्शन कर सकते हैं pan card के एप्लीकेशन में। जैसे ही अपलोड करते हैं, अपलोड करने के बाद आपको पता चलता है कि यहाँ पे कुछ मिस्टेक हो गई है, कुछ गलतियाँ हुई है। और गलतियाँ होने के बाद वो pan card में जो भी होता है वो pan card में छप के आ जाता है। उससे पहले आपने अगर डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किया है तो आप आसानी से करेक्शन कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरुआत करते हैं और इस वीडियो में देखते हैं कि किस तरह से करेक्शन होता है। तो ज़्यादा समय ना लेते हुए हम इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे आपको जाना है, जो भी आपका सीएससी पोर्टल है उस पोर्टल को आपको लॉगिन कर लेना है। और लॉगिन करने के बाद आपको आना है pan card पे। जैसे कि यू टी आई का जो भी वेबसाइट है उस यू टी आई के वेबसाइट पे आ जाना है। वहाँ पे आपको सर्च कर लेना है pan card, और pan card सर्च करते ही आपके सामने आ जाएंगी यू टी आई का वेबसाइट। अगर आप pan card apply करते हैं तो आपको पता होगा कि किस तरह से यू टी आई का जो भी पोर्टल है उसे हम किस तरह से खोल सकते हैं सीएससी में, तो आप आसानी से खोल सकते हैं। और सीएससी में खोलने के बाद आपको डायरेक्ट आना है सीएससी के पोर्टल पे। तो चलिए हम चलते हैं डायरेक्ट सीएससी के पोर्टल पे, और सीएससी के पोर्टल के माध्यम से ही हम बताएंगे कि आप किस तरह से यूटीआई के पोर्टल पे आप आसानी से pan card को करेक्शन कर सकते हैं एप्लीकेशन के बाद। जैसे कि हमने यहाँ पे एप्लीकेशन किया है और एप्लीकेशन के बाद ही हमारे जो भी ईमेल आईडी में कुछ प्रॉब्लम आ गई है और उसे हम यहाँ पे एडिट करना चाहते हैं, तो आपको सबसे पहले आना है pan aplication पे। और pan aplication पे आने के बाद आपके सामने यहाँ पे दिखाई दे रहा है फर्स्ट ऑप्शन जो आपके सामने दिखाई दे रहा है उस पर आपको क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ मैनुअल जितने भी आपने pan card apply किया है वो सारा आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएंगी। और याद रखें ये 24 घंटे के बाद यानी कि रात के बाद 12 बजे के बाद ही ये मतलब अपडेट लेता है। मतलब जैसे कि आज हमने यहाँ पे ऑनलाइन किया है तो ये कल सुबह से ही यहाँ पे आपके सामने शो करना स्टार्ट कर देंगे और उसे आप एडिट कर पाएंगे आसानी से। तो यहाँ पे जैसे ही आपके सामने आते हैं आपको एडिट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद आपके सामने अगला ऑप्शन यहाँ पे खुल जाएंगे। जो भी अपने सारा डिटेल्स फिल किए हैं उस सारे डिटेल्स को यहाँ पे आप देख पाएंगे, जिसमें आप करेक्शन करना चाहते हैं आप करेक्शन कर सकते हैं। आप चाहे तो date of birth, name, father's name या एड्रेस जो भी आपका है, ईमेल आईडी, मोबाइल नंबर, इन सारी चीज़ों में आप करेक्शन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे नाम, डेट ऑफ बर्थ या एड्रेस में यहाँ पे करेक्शन करने वाले नहीं हैं। हमारा प्रॉब्लम है ईमेल आईडी में और वो उस ईमेल आईडी को हम यहाँ पे करेक्शन करके आपको दिखाएंगे। तो यहाँ पे आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करके आगे जाना है, जहाँ पे आपको करेक्शन करना है वहाँ पे क्लिक कर लेना और क्लिक करने के बाद वहाँ पे आप करेक्शन आसानी से कर पाएंगे। जैसे कि हम यहाँ पे हमें यहाँ पे करेक्शन नहीं करना है, फिर हम यहाँ पे आगे जाएंगे, फिर अगला देखेंगे जो भी हमारा यहाँ पे है कॉन्टैक्ट, कॉन्टैक्ट यहाँ पे जो भी डिटेल्स हमने यहाँ पे डाला है उस कॉन्टैक्ट डिटेल में जाएंगे और वहाँ पे देखेंगे, वहाँ पे हमारा ईमेल आईडी है उसमें हमारा प्रॉब्लम है। उस ईमेल आईडी के जो भी हमने यहाँ पे मिस्टेक किया है उस मिस्टेक को हम यहाँ पे सुधारने का प्रयास करेंगे और इससे आप सीख पाएंगे कि किस तरह से करेक्शन किया जाता है आवेदन के बाद अगर आपने डॉक्यूमेंट अपलोड नहीं किए हैं तो। तो देखिए हमारे सामने यहाँ पे ईमेल आईडी आ चुका है कॉन्टैक्ट डिटेल में और यहाँ पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे ईमेल आईडी वाले ऑप्शन पे और ईमेल आईडी में जो भी हमारा प्रॉब्लम है वहाँ पे हम देखेंगे और वहाँ पे हम करेक्शन करेंगे। तो ये देखिए हमारे सामने आ चुका है ईमेल आईडी का ऑप्शन और हम यहाँ पे करेक्शन करने वाले हैं। जैसे कि यहाँ पे हमारा कुछ वर्ड मिस्टेक हुआ है और उस वर्ड को हम यहाँ पे करेक्शन करेंगे। तो यहाँ पे हमने वर्ड को मिटा लिया है और यहाँ पे देखिए हमने यहाँ पे वर्ड को डाल लिया है और डालने के बाद हमें फिर आपको नेक्स्ट नेक्स्ट करते हुए आगे जाना है। जैसे कि जिस तरह से pan card जैसे एप्लीकेशन कर, एप्लीकेशन करते समय, जैसे कि ऑनलाइन आवेदन करते समय आप जिस तरह से प्रोसेस करते हैं उसी तरह से यहाँ पे प्रोसेस देखने को मिल रहे हैं, कुछ उसी तरह का सेम प्रोसेस है। और यहाँ पे एक चीज़ याद रखें, यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट प्रत्येक बार सेलेक्ट करना होगा, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट अनिवार्य है। डिस्ट्रिक्ट का जो भी वहाँ पे सेलेक्ट होता है वो वहाँ पे हट जाता है और उसे आपको प्रत्येक बार सेलेक्ट कर लेना होगा। अब जब आप वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे तब ही आग, आगे जाके अगला प्रोसेस कर पाएंगे। जैसे कि हमने यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट किया, फिर हम यहाँ पे आगे आ चुके हैं और यहाँ पे भी आपको फिर से यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है। जैसे कि आपको पता होगा कि आप pan card apply करते हैं तो आपको दो बार एड्रेस डालना पड़ता है, दो बार नाम डालना पड़ता है। कुछ उसी तरह से यहाँ भी आपके सामने दिखाई दे रहे हैं। तो आप वहाँ पे फिर से डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे और फिर आप नेक्स्ट बटन पे क्लिक करेंगे और नेक्स्ट बटन पे क्लिक करने के बाद फिर आप जाकर के फाइनल सबमिट करेंगे तो आपके सामने जो भी आपने करेक्शन किया है उसका एक उसका एक आपका जो भी पीडीएफ फाइल है वो फाइल बन जाता है और फाइल को आप प्रिंट कर सकते हैं या सेव भी कर सकते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे फिर से नेक्स्ट किया और नेक्स्ट करने के बाद हम अगले पेज पर आ चुके हैं। हम यहाँ पे आप फाइनल सबमिट करेंगे और फाइनल सबमिट करने के बाद हमारे सामने एक पीडीएफ आएगा जो हमने करेक्शन किया है उसके लिए वो पीडीएफ शो करेंगे। जैसे कि जो हम जो भी हमारा ग्राहक होता है, जो भी हमें pan card बनाने के लिए देते हैं, उसे आपको ये दे देना है करेक्शन करने के बाद जो आपका सही है। जैसे कि हमने करेक्शन करने के बाद यह हमारा सही हुआ, इसे हम प्रिंट करके हम अपने ग्राहक को दे देंगे या फिर हम अपने पास रखेंगे सुरक्षित सुरक्षा के लिए। तो आप यहाँ से सेव भी कर सकते हैं और डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो लेकर के। तब तक के लिए आप हमें इजाज़त दीजिए और इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अभी तक हमारे इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपके लिए हम इतना मेहनत करके वीडियो लेकर के आते हैं, क्या आप हमारे लिए एक लाइक नहीं कर सकते हैं? लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं, तब तक के लिए टाटा बाय।